C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। सामाजिक विज्ञान के पाठ्यक्रम के अंतर्गत कक्षा सात की ध्वनि पाठ्यपुस्तक।
सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन, अध्याय आठ, पृष्ठ बानवे से पृष्ठ 101 तक। शीर्षक, बाज़ार में एक कमीज। पृष्ठ संख्या बानवे। ये अध्याय हमें एक कमीज की कहानी बताता है। ये कहानी कपास के उत्पादन से प्रारंभ होती है और कमीज के बिकने पर खत्म हो जाती है। आइए हम देखें कि बाजारों की श्रृंखला कपास उगाने वाले को सुपर बाज़ार में कमीज खरीदने वाले से कैसे जोड़ देती है। इस श्रृंखला में हर कड़ी के साथ खरीदना और बेचना जुड़ा हुआ है। क्या इससे सबको बराबर लाभ होता है या कुछ को दूसरों की अपेक्षा अधिक लाभ होता है? हम ये पता लगाने का प्रयत्न करेंगे। यहाँ एक कमीज की तस्वीर बनी हुई है, जिसमें कमीज बनने की विभिन्न प्रक्रियाओं को दर्शाया गया है। पृष्ठ तिरानवे, शीर्षक, कुरनूल में कपास उगाने वाली एक किसान। स्वप्ना, जो कुरनूल, आंध्र प्रदेश की एक छोटी किसान है, अपने छोटे से खेत में कपास उगाती है। कपास के पौधों पर आए डोडे पक रहे हैं और उनमें से कुछ चटक भी चुके हैं, इसलिए स्वप्ना रुई चुनने में व्यस्त है। डोडे जिनमें रुई भरी हुई है, एक साथ चटक कर नहीं खुलते हैं, इसलिए रुई की फ़सल इकट्ठा करने के लिए कई दिन का समय लग जाता है। रुई एकत्र हो जाने के बाद स्वप्ना उसे अपने पति के साथ कुरनूल के कपास बाज़ार में न ले जाकर एक स्थानीय व्यापारी के पास ले जाती है। फ़सल की बोनी शुरू करने के समय स्वप्ना ने व्यापारी से खेती करने के लिए बीज, खाद, कीटनाशक आदि खरीदने के लिए बहुत ऊँची ब्याज दर पर पच्चीस सौ रुपए कर्ज लिए थे। उस समय स्थानीय व्यापारी ने स्वप्ना को एक शर्त मानने के लिए सहमत कर लिया था। उसने स्वप्ना से वादा करवा लिया था कि वो अपनी सारी रुई उसे ही बेचेगी। कपास की खेती में बहुत अधिक निवेश करने की ज़रूरत पड़ती है, जैसे उर्वरक, कीटनाशक आदि। इन पर किसानों को काफ़ी व्यय करना पड़ता है। प्रायः छोटे किसानों को इन खर्चों की पूर्ति करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता है।
व्यापारी के परिसर में उसके दो आदमी रुई के बोरे तोल रहे थे। पंद्रह सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से रुई छह हज़ार रुपए की हुई। व्यापारी ने दिए हुए ऋण तथा ब्याज के तीन हज़ार रुपए काट लिए और स्वप्ना को तीन हज़ार रुपए ही दिए। स्वप्ना बोली, केवल तीन हज़ार रुपए? व्यापारी, रुई बहुत सस्ती बिक रही है, बाज़ार में बहुत रुई आ गई है। स्वप्ना, इस रुई को उगाने में मैंने चार महीने तक जी तोड़ मेहनत की है। आप देखिए, इस बार रुई कितनी बढ़िया और साफ़ है। इस बार मुझे बेहतर कीमत मिलने की उम्मीद थी। क्या स्वप्ना को रुई का उचित मूल्य प्राप्त हुआ? व्यापारी ने स्वप्ना को कम मूल्य क्यों दिया? आपके विचार से बड़े किसान अपनी रुई कहाँ बेचेंगे? उनकी स्थिति किस प्रकार स्वप्ना से भिन्न है? यह एक चित्र बना हुआ है, उसमें कपास कैसे उगती है यह दिखलाया गया है, उसके डोडे दिखलाए गए हैं। पहला, कुरनूल की कपास मंडी में व्यापारी कपास बेचता है। दूसरा, जिनिंग मिलें कपास खरीद लेती हैं। तीसरा, जिनिंग मिलें कपास से बीज हटाती हैं और दबाकर कपास के गट्ठर बनाती हैं। चौथा, सूत काटने की मिलें कपास के गट्ठर खरीद लेती हैं। पांचवां, सूत काटने की मिलें कपास से धागा बनाती हैं। छठा, सूत काटने की मिलें व्यापारियों को धागा बेच देती हैं। पृष्ठ चौरानवे, व्यापारी, अम्मा, मैं आपको अच्छी कीमत दे रहा हूँ। दूसरे व्यापारी इतनी भी नहीं देंगे। आपको मेरा विश्वास ना हो तो कुरनूल के बाज़ार में जाकर पता लगाओ। स्वप्ना, नाराज़ ना हो, मैं भला आप पर कैसे संदेह कर सकती हूँ? मैंने तो केवल उम्मीद की थी कि इस बार रुई की फ़सल में इतनी आमदनी हो जाएगी कि कुछ महीनों का गुजारा चल सके। यद्यपि स्वप्ना जानती है कि कपास कम से कम अट्ठारह सौ रुपए प्रति क्विंटल में बिकेगी, लेकिन वो आगे बहस नहीं करती। व्यापारी गाँव का शक्तिशाली आदमी है और किसानों को कर्जे के लिए उस पर निर्भर रहना पड़ता है। न केवल खेती के लिए, वरन अन्य आवश्यकताओं के लिए भी, जैसे बीमारी, बच्चों की स्कूल की फ़ीस आदि। फिर वर्ष में ऐसा भी समय आता है जब किसानों को कोई काम नहीं मिलता और उनकी कोई आय भी नहीं होती है। उस समय केवल ऋण लेकर ही जीवित रहा जा सकता है। कपास की पैदावार करके भी स्वप्ना की आय उस आय से बस थोड़ी ही ज़्यादा है जो वो मजदूरी करके कमा लेती है।
शीर्षक, इरोड का कपड़ा बाज़ार। तमिलनाडु में सप्ताह में दो बार लगने वाला इरोड का कपड़ा बाज़ार संसार के विशाल बाजारों में से एक है। इस बाज़ार में कई प्रकार का कपड़ा बेचा जाता है। आसपास के गाँव में बुनकरों द्वारा बनाया गया कपड़ा भी इस बाज़ार में बिकने के लिए आता है। बाज़ार के पास कपड़ा व्यापारियों के कार्यालय हैं, जो इस कपड़े को खरीदते हैं। दक्षिण भारत के शहरों में अन्य व्यापारी भी इस बाज़ार में कपड़ा खरीदने आते हैं। बाज़ार के दिनों में आपको वे बुनकर भी मिलेंगे जो व्यापारियों के ऑर्डर के अनुसार कपड़ा बनाकर यहाँ लाते हैं। ये व्यापारी देश व विदेश के वस्त्र निर्माताओं और निर्यातकों को उनके ऑर्डर के अनुसार कपड़ा उपलब्ध कराते हैं। ये सूत खरीदते हैं और बुनकरों को निर्देश देते हैं कि किस प्रकार का कपड़ा तैयार किया जाना है। इन उदाहरणों में हम देखेंगे कि ये कार्य कैसे होता है। यहाँ एक चित्र है कपड़ा व्यापारी की दुकान का। इरोड में एक दुकान, पृष्ठ पिचानवे। यहाँ तीन चित्र दिए हुए हैं। पहला, बाज़ार में ये एक व्यापारी की दुकान है। कई सालों में इन व्यापारियों ने देश भर के वस्त्र निर्माताओं से संपर्क स्थापित कर लिए हैं, जिनसे इन्हें ऑर्डर मिलते रहते हैं। वे अन्य लोगों से सूत खरीद कर लाते हैं। दूसरा, कपड़ा बुनने वाले बुनकर आसपास के गाँव में रहते हैं। वे इन व्यापारियों से सूत ले आते हैं। बुनाई करने के करघे रखने के लिए इन्होंने अपने घरों के पास ही व्यवस्था कर रखी है। इस तस्वीर में आप ऐसे एक घर में रखे हुए पावरलूम, बिजली चालित करघे देख सकते हैं। बुनकर अपने परिवार के साथ इन करघों पर घंटों तक काम करते हैं। बुनाई की अधिकतर ऐसी इकाइयों में दो से लेकर आठ करघे तक होते हैं, जिन पर सूत से कपड़ा बुनकर तैयार किया जाता है। तरह तरह की साड़ियाँ, तौलिए, शर्टिंग, औरतों की पोशाकों के कपड़े और चादरें इन करघों पर बनाई जाती हैं। तीसरा, बुनकर तैयार किए हुए कपड़ों को शहर में व्यापारी के पास ले आते हैं। इस तस्वीर में बुनकर शहर में व्यापारी के पास जाने की तैयारी में बैठे हैं। व्यापारी यह हिसाब रखता है कि उन्हें कितना सूद दिया गया था और बुने हुए कपड़े का भुगतान उन्हें कर देता है। इरोड के कपड़ा बाज़ार में निम्नलिखित लोग क्या काम कर रहे हैं? व्यापारी, बुनकर, निर्यातक।
बुनकर व्यापारियों पर किस-किस तरह से निर्भर हैं। शीर्षक, दादन व्यवस्था बुनकरों द्वारा घर पर कपड़ा तैयार करना। कपड़ा उपलब्ध कराने के जो ऑर्डर मिलते हैं, उनके आधार पर व्यापारी बुनकरों के बीच काम बांट देता है। बुनकर व्यापारी से सूत लेते हैं और तैयार कपड़ा देते हैं। इस व्यवस्था से बुनकरों को स्पष्टतया दो लाभ प्राप्त होते हैं। बुनकरों को सूत खरीदने के लिए अपना पैसा नहीं लगाना पड़ता, साथ ही तैयार कपड़ों को बेचने की व्यवस्था भी हो जाती है। बुनकरों को प्रारंभ में ही पता चल जाता है कि उन्हें कौन सा कपड़ा बनाना है और कितना बनाना है। कच्चे माल को प्राप्त करने और तैयार माल की बिक्री के लिए भी व्यापारियों पर बनी निर्भरता के चलते व्यापारियों का बहुत वर्चस्व बन जाता है। वे ऑर्डर देते हैं कि क्या कपड़ा बनाया जाना है और इसके लिए वे बहुत कम मूल्य देते हैं। बुनकरों के पास ये जानने का कोई साधन नहीं है कि वे किसके लिए कपड़ा बना रहे हैं और वो किस कीमत पर बेचा जाएगा। पृष्ठ छियानवे। कपड़ा बाजार में व्यापारी ये कपड़ा पहनने के वस्त्र बनाने के कारखानों को बेचते हैं। इस तरह से बाजार का झुकाव व्यापारियों के हित में ही अधिक होता है। बुनकर अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर या ऊँची ब्याज दर पर ऋण लेकर करघे खरीदते हैं। एक करघे का मूल्य बीस हजार रुपए है। इसलिए छोटे बुनकर को भी दो करघों के लिए लगभग चालीस हजार रुपए का निवेश करना पड़ता है। इन करघों पर अकेले काम नहीं किया जा सकता। कपड़ा बनाने के लिए बुनकर और परिवार के दूसरे वयस्क सदस्यों को दिन में बारह घंटे तक काम करना पड़ता है और पूरे कार्य द्वारा वे महीने में लगभग पैंतीस सौ रुपए ही कमा पाते हैं। व्यापारी और बुनकरों के बीच की ये व्यवस्था दादन व्यवस्था, पुटिंग आउट सिस्टम का एक उदाहरण है, जहाँ व्यापारी कच्चा माल देता है और उसे तैयार माल प्राप्त होता है। भारत के अनेक क्षेत्रों में कपड़ा बुनाई के उद्योग में ये व्यवस्था प्रचलित है। यदि बुनकर खुद सूत खरीदकर बने हुए कपड़े बेचते हैं तो उन्हें तीन गुना ज्यादा कमाई होती है। क्या यह संभव है? चर्चा कीजिए। क्या इसी तरह की दादन व्यवस्था पापड़, बीड़ी और मसाले बनाने में भी देखने को मिलती है? अपने इलाके से इस संबंध में जानकारी इकट्ठी कीजिए और कक्षा में उस पर चर्चा कीजिए।
आपने अपने इलाके में सहकारी संस्थाओं के बारे में सुना होगा, जैसे दूध, किराना, धान आदि के व्यवसाय में। पता लगाइए कि ये किसके लाभ के लिए स्थापित की गई हैं। शीर्षक, बुनकर सहकारी संस्थाएँ। यह एक चित्र है जिसमें एक बुनकर महिला काम करती दिखाई दे रही है। हमने देखा कि दादन व्यवस्था में व्यापारी बुनकरों को बहुत कम पैसा देते हैं। व्यापारियों के ऊपर निर्भरता को कम करने और बुनकरों की आमदनी बढ़ाने के लिए सहकारी व्यवस्था एक साधन है। एक सहकारी संस्था में वे लोग जिनके हित समान हैं, इकट्ठे होकर परस्पर लाभ के लिए काम करते हैं। बुनकरों की सहकारी संस्था में बुनकर एक समूह बनाकर कुछ गतिविधियाँ सामूहिक रूप से करते हैं। वे सूत व्यापारी से सूत प्राप्त करते हैं और उसे बुनकरों में बांट देते हैं। सहकारी संस्था विक्रय का कार्य भी करती है। इस तरह व्यापारी की भूमिका समाप्त हो जाती है और बुनकरों को कपड़े का उचित मूल्य प्राप्त हो जाता है। कभी-कभी सरकार उचित मूल्य पर सहकारी संस्थाओं से कपड़ा खरीदकर उनकी मदद करती है। जैसा कि तमिलनाडु में सरकार स्कूल में निशुल्क गणवेश योजना चलाती है। सरकार इसके लिए पावरलूम बुनकरों की सहकारी संस्था से कपड़ा लेती है। इस तरह सरकार हस्तकरघा बुनकर सहकारी समिति से भी कपड़ा खरीदकर को ऑप्टेक्स नामक दुकानों के माध्यम से बेचती है। आपने अपने शहर में शायद कहीं ऐसी दुकानें देखी होंगी। पृष्ठ सत्तानवे। यहाँ एक चित्र में एक गारमेंट फैक्ट्री में महिला मजदूर बटन टांक रही हैं। शीर्षक, दिल्ली के निकट वस्त्र निर्यात करने का कारखाना। इरोड का व्यापारी बुनकरों द्वारा दिल्ली निर्मित कपड़ा दिल्ली के पास बने बनाए वस्त्र निर्यात करने वाले एक कारखाने को भेजता है। वस्त्र निर्यात करने वाली फैक्ट्री इसका उपयोग कमीजें बनाने के लिए करती है। ये कमीजें विदेशी खरीदारों को निर्यात की जाती हैं। कमीजों के विदेशी ग्राहकों में अमेरिका और यूरोप के ऐसे व्यवसायी भी हैं जो स्टोर्स की श्रृंखला चलाते हैं। ये बड़े-बड़े स्टोर्स के स्वामी केवल अपनी शर्तों पर ही व्यापार करते हैं। वे माल देने वालों से न्यूनतम मूल्य पर माल खरीदने की मांग करते हैं। साथ ही वे सामान की उच्चतम स्तर की गुणवत्ता और समय पर सामान देने की शर्त भी रखते हैं। सामान जरा सा भी दोषयुक्त होने पर या माल देने में जरा भी विलंब होने पर बड़ी सख्ती से निपटा जाता है। इसलिए निर्यातक इन शक्तिशाली ग्राहकों द्वारा निश्चित की गई शर्तों को भरसक पूरा करने की कोशिश करते हैं।
ग्राहकों की ओर से इस प्रकार के बढ़ते दबावों के कारण वस्त्र निर्यात करने वाले कारखाने खर्चे में कटौती करने का प्रयत्न करते हैं। वे काम करने वालों को जहाँ तक संभव हो सके न्यूनतम मजदूरी देकर अधिकतम काम लेते हैं। इस तरह से वे अपने लाभ तो बढ़ाते ही हैं और विदेशी ग्राहकों को भी सस्ते दामों पर वस्त्र देते हैं। विदेशों में खरीदार वस्त्र निर्यात करने वालों से क्या-क्या अपेक्षाएँ रखते हैं? वस्त्र निर्यातक इन शब्दों को क्यों स्वीकार कर लेते हैं? वस्त्र निर्यातक विदेशी खरीदारों की शर्तों को किस प्रकार पूरा करते हैं? पृष्ठ अट्ठानवे। इंपेक्स गारमेंट फैक्ट्री में सत्तर कामगार हैं। इनमें से अधिकांश महिलाएँ हैं। इनमें से अधिकतर कामगारों को अस्थायी रूप से काम पर लगाया गया है। इसका आशय यह है कि जब भी फैक्ट्री मालिकों को लगे कि कामगार की आवश्यकता नहीं है तो वो उसे जाने को कह सकते हैं। कामगारों की मजदूरी उनके कौशल के अनुसार तय की जाती है। काम करने वालों में अधिकतम वेतन दर्जी को मिलता है, जो लगभग तीन हज़ार रुपए प्रतिमाह होता है। स्त्रियों को सहायक के रूप में धागे काटने, बटन टांकने, इस्त्री करने और पैकिंग करने के लिए काम पर रखा जाता है। इन कामों के लिए न्यूनतम मजदूरी दी जाती है। शीर्षक, मजदूरों का भुगतान। दर्जी, तीन हज़ार रुपए प्रतिमाह। स्त्री करना, प्रेस, एक रुपए पचास पैसे प्रति पीस। जाँच करना, दो हज़ार रुपए प्रति माह। धागे काटना व बटन लगाना, पंद्रह सौ रुपए प्रति माह। शीर्षक, संयुक्त राज्य अमेरिका में वो कमीज। संयुक्त राज्य अमेरिका के कपड़ों की एक बड़ी दुकान पर बहुत सी कमीजें प्रदर्शित की गई हैं। इनकी कीमत 26 डॉलर रखी गई है, अर्थात हर कमीज 26 डॉलर यानी 1800 रुपए में बेची जाएगी। यह एक चित्र दिया गया है, उसके अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। कमीजों के व्यवसायी ने दिल्ली के वस्त्र निर्यातक से कमीजें डैश रुपए प्रति कमीज के हिसाब से खरीदी। फिर उसने डैश संचार साधनों द्वारा विज्ञापन के लिए खर्च किए। इसके बाद लगभग प्रति कमीज डैश रुपए स्टोर में रखने, प्रदर्शन व अन्य मद में खर्च किए। इस तरह से इस व्यक्ति को कमीज नौ सौ रुपए लागत की पड़ी, जबकि वो उसे अट्ठारह सौ रुपए में बेचता है। एक कमीज पर उसे डैश रुपए का मुनाफा हुआ। वो जितनी अधिक संख्या में कमीजें बेचेगा, उसे उतना ही लाभ होगा। यहाँ एक कमीज का चित्र है, लाभ नौ सौ रुपए, विज्ञापन चार सौ रुपए, भंडारण आदि दो सौ रुपए, क्रय मूल्य तीन सौ रुपए।
पृष्ठ निन्यानवे। वस्त्र निर्यातक ने तीन सौ रुपए प्रति कमीज के हिसाब से कमीजें बेची। कपड़ा व कमीज में लगने वाले अन्य कच्चे माल का मूल्य सौ रुपए प्रति कमीज के हिसाब से पड़ा। कामगारों की मजदूरी पच्चीस रुपए प्रति कमीज और कार्यालय चलाने का खर्च पच्चीस रुपए प्रति कमीज की दर से हुआ। क्या आप वस्त्र निर्यातक को प्रति कमीज पर मिलने वाले लाभ की गणना कर सकते हैं? शीर्षक, बाज़ार में लाभ कमाने वाले कौन हैं? बाजारों की एक श्रृंखला रुई के उत्पादनकर्ता को सुपरमार्केट के खरीदार से जोड़ देती है। इस श्रृंखला की हर कड़ी पर खरीदना और बेचना होता है। आइए फिर से याद करें कि वे कौन-कौन से लोग थे जो खरीदने और बेचने की इस प्रक्रिया में सम्मिलित थे। क्या उन सभी को समान रूप से लाभ प्राप्त हुआ या लाभ की मात्रा अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग रही? कुछ लोगों ने बाज़ार में लाभ कमाया, जबकि कुछ को खरीदने बेचने से कुछ खास लाभ नहीं हुआ। बहुत परिश्रम करने के बाद भी उन्होंने बहुत कम कमाया। क्या आप इस तालिका में उन्हें दर्शा सकते हैं? बाज़ार से अधिक लाभ कमाने वाले व्यक्ति। एक, दो, तीन। बाज़ार में अधिक लाभ न कमाने वाले व्यक्ति। एक, दो, तीन। गारमेंट फैक्ट्री के मजदूर, गारमेंट के निर्यातक और विदेशी बाज़ार के व्यवसायी ने प्रत्येक कमीज पर कितना पैसा कमाया? तुलना करके पता लगाइए। व्यवसायी बाज़ार में ऊँचा मुनाफा कमा पाता है। इसका क्या कारण है? आपने विज्ञापन वाला अध्याय भी सुना है। चर्चा कीजिए कि व्यवसायी प्रत्येक कमीज पर विज्ञापन के लिए तीन सौ रुपए की राशि क्यों खर्च करता है। शीर्षक, बाज़ार और समानता। विदेशी व्यवसायी ने बाज़ार में अधिक मुनाफा कमाया। उसकी तुलना में वस्त्र निर्यातक का लाभ मध्यम श्रेणी का रहा। दूसरी ओर वस्त्र निर्यातक फैक्ट्री के कामगार मुश्किल से केवल अपनी रोज़मर्रा की जरूरतों की पूर्ति लायक ही कमा सके। इसी प्रकार हमने देखा कि कपास उगाने वाले छोटे किसान और इरोड के बुनकरों ने कड़ी मेहनत की, लेकिन बाज़ार में उन्हें उनके उत्पाद का उचित मूल्य नहीं मिला। व्यवसायी या व्यापारियों की स्थिति बीच की है। बुनकरों की तुलना में उनकी कमाई अधिक हुई है, लेकिन निर्यातक की कमाई से बहुत कम है। इस तरह बाज़ार में सब बराबर नहीं कमाते हैं। प्रजातंत्र के अंतर्गत सबको बाज़ार में उचित मजदूरी मिलनी चाहिए, फिर चाहे वो कांता हो या स्वप्ना।
यदि परिवार पर्याप्त नहीं कमाएँगे तो वे अपने आप को दूसरों के बराबर समझेंगे कैसे? पृष्ठ सौ या एक चित्र में बहुत सारे सिले हुए कपड़े दिखाई दे रहे हैं। क्या आप ये जानते थे कि आप जो रेडीमेड वस्त्र खरीदते हैं, उनके पीछे कितने अलग-अलग लोगों का प्रयास रहता है? एक और बाज़ार लोगों को काम करने, उन चीज़ों को बनाने और बेचने का अवसर देता है, जो वे उगाते या बनाते हैं। किसान यहाँ रुई बेच सकता है तो बुनकर अपना बनाया हुआ कपड़ा। दूसरी ओर बाज़ार से धनवान और शक्तिशाली लोग ही प्रायः सर्वाधिक कमाई करते हैं। ये वे लोग हैं जिनके पास पैसा है, अपने कारखाने हैं, बड़ी-बड़ी दुकानें हैं और बहुत जमीनें हैं। गरीबों को अनेक चीजों के लिए धनी और शक्तिशाली लोगों के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है। गरीबों को उनके ऊपर ऋण के लिए, जैसा छोटी किसान स्वप्ना के मामले में हुआ, कच्चा माल प्राप्त करने और अपना सामान बेचने के लिए, जैसा दादन व्यवस्था में बुनकरों के साथ होता है, और प्रायः नौकरी प्राप्त करने के लिए, जैसा वस्त्र के कारखाने में कामगारों के साथ हुआ, निर्भर रहना पड़ता है। इस निर्भरता के कारण बाज़ार में गरीबों का शोषण होता है। इन समस्याओं के समाधान के लिए भी रास्ते हैं, जैसे उत्पादक मिलकर सहकारी संस्थाएँ बनाएँ और कानूनों का दृढ़ता से पालन हो। अंतिम अध्याय में हम आपको बताएँगे कि तवा नदी पर मछुआरों ने कैसे एक सहकारी संस्था प्रारंभ की। पृष्ठ 101 अभ्यास। स्वप्ना ने अपनी रुई कुरनूल के रुई बाज़ार में न बेचकर व्यापारी को क्यों बेच दी? दो, वस्त्र निर्यातक कारखानों में काम करने वाले मजदूरों के काम के हालात और उन्हें दी जाने वाली मजदूरी का वर्णन कीजिए। क्या आप सोचते हैं कि मजदूरों के साथ न्याय होता है? तीन, ऐसी किसी चीज़ के बारे में सोचिए जिसे हम सब इस्तेमाल करते हैं। वो चीनी, चाय, दूध, पेन, कागज़, पेंसिल आदि कुछ भी हो सकता है। चर्चा कीजिए कि ये वस्तु बाजारों की किस श्रृंखला से होती हुई आप तक पहुँचती है। क्या आप उन सब लोगों के बारे में सोच सकते हैं जिन्होंने इस वस्तु के उत्पादन व व्यापार में मदद की होगी? चार, यहाँ बताए गए नौ कथनों को सही क्रम में कीजिए और फिर नीचे बनी कपास की डोरियों के चित्रों में सही कथन के अंक भर दीजिए। पहले दो चित्रों में आपके लिए अंक पहले से ही भर दिए हैं। पहला, एक, दूसरा, तीन, बाकी सब खाली। ये आपको भरने हैं। एक, स्वप्ना व्यापारी को रुई बेचती है। दूसरा, ग्राहक सुपरमार्केट में इन चीज़ों को खरीदते हैं। तीसरा, व्यापारी जिनिंग मिलों को रुई बेचते हैं। चौथा, गारमेंट निर्यातक कमीजें बनाने के लिए व्यापारियों से कपड़ा खरीदते हैं। पांचवां, सूत के व्यापारी बुनकरों को सूत देते हैं। छठा, वस्त्र निर्यातक संयुक्त राज्य अमेरिका के व्यवसायी को कमीजें बेचता है। सातवां, सूत काटने वाली मिलें रुई खरीदती हैं और सूत के व्यापारी को सूत बेचती हैं। आठ, बुनकर कपड़ा तैयार करके लाते हैं। नौ, जिनिंग मिलें रुई को साफ़ करती हैं और उनके गट्ठर बनाती हैं। शब्द संकलन, जिनिंग मिल, वो फैक्ट्री जहाँ रुई के गोलों से बीज अलग किए जाते हैं। यहाँ पर रुई को दबाकर गट्ठर भी बनाए जाते हैं, जो धागा बनाने के लिए भेज दिए जाते हैं। निर्यातक, वो व्यक्ति जो विदेशों में माल बेचता है। मुनाफा, जो आमदनी हुई, उसमें से सारे खर्चों को घटा देने के बाद बचने वाली राशि। यदि खर्चे आमदनी से ज़्यादा हो जाएँ तो घाटा हो जाता है। इसी के साथ नौ अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय आठ यहाँ समाप्त हुआ। वाचक नीरज शर्मा। सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्यपुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.